नमस्कार मैं हूं डॉक्टर रिया वालिकर वेल्कम डू आर यूट्यूब चानल आज का हमारा टॉपिक है सिकल सेल डिजीज अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चानल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और शेर कीजिए सिकल सेल का बेमारी रहता क्या है सिकल सेल बेमारी शरीर में तब होता है जब हमारे शरीर में हंसिया प्रकार के ब्लड सेल्स तयार होते हैं इसके टाइप तीन में प्रकार हैं एक है एस जिससे हम ट्रेट बोलते हैं एसस जो सिकल सेल का बेमारी रहता है और सिकल जब थालसीम के साथ combination में आता है तो इसे बोलते हैं सिखल थालसेमिया डिजीज ये बिमारी होता क्यूं है मम्मी और पापा जब सिकल सेल जीन के carriers रहते हैं तो उनके बच्चे में सिकल सेल का बिमारी या SS हो सकता है तो आएए ये ग्राफ के द्वारा देखते हैं कि अगर इस एक परफेंटे क्या रहते हैं मतलब इसे प्सक्रान के निवाड़ाइच है लेक्छे इन रहते हैं मतलब वाटार्शं के सिंप्सक्राइब disease सबसे पहले क्योंकि ये सेल हंसिया शेप के रहते हैं हमारी बॉडी में एक mechanism है जिसमें कोई भी अगर abnormal cell body में create होता है तो हमारी बॉडी उसे नश्ट करती है तो हमारी body हैं सेल को नश्ट करती है जिसे हम बोलते हैं hemolysis hemolysis की बजे से बॉडी में जॉन्डिस हो सकता है और गॉल्ट स्टोन्स या पित्त के खड़े हो सकते हैं दूसरा क्यूंकि यह ब्लट सेल्स नश्ट हो रहे हैं और नॉर्मल हीमोगलोबिन का मात्रा कम है इसलिए पेशन्ट को अनीमिया होता है अनीमिया के लक्षेंड रहेंगे लो ऑक्सिजन कैरिंग कपैसिटी जिसकी बज़े से चक्कर आना कमजोरी लगना ठकावत होना और बच्चू का ग्रोथ ठीक से नहीं होना दूसरा अनीमिया की बज़े से जो मेजर और्गन्स हमारे बॉड़ी में रहते हैं उनमें ब्लट सप्लाई भी कम होने से और दीरे धीरे डामेज होना चाल करते हैं नॉर्मल ब्लट सेल्स हमारे बॉड़ी में स्मूथली फ्लो करते हैं वह यह सिकल सेल्स जो रहते हैं वह जाके ब्लॉकेजिस करते हैं क्योंकि यह स्मूथली फ्लो नहीं कर सकते इसकी वज़े से जहां जहां यह सेल्स ब्लॉकेजिस कर रहे हैं वहां वहां हमको प पेन या दर्ध पेशन्ट को होता है इसे हम क्राइसिस बोलते हैं में बहुत अलग प्रकार के क्राइसिस भी है पर्ट इस इसमें मोलते हैं वाज़ो उक्लूजिव क्राइसिस दूसरा और्गन्स में blood supply block होने की बज़े से अगर kidney में हुआ तो kidney damage हो सकता है brain में हुआ तो patient को paralysis का attack भी आ सकता है छोटे बच्चों में paralysis का attack आना एक बहुत common कारण है sickle cell का बिमारी brain में बहुत time से अगर blood supply धीरे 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 बंद हो रहा है तो जो बच्चे रहेंगे वो school में ठीक तर ऐसे धान नहीं दे पाएंगे इसे हम बोलते हैं cognitive dysfunction तो यह बहुत सारे और भी लक्षण है जैसे पैर में ulcers होना, skin में changes होना, heart के problems होना यह सबसे common लक्षण है sickle cell बिमारी का treatment क्या है? sickle cell बिमारी का जो सबसे important हमारे पास medicine है इसका नाम है hydroxyurea यह एक medicine है जिससे minimum 50% patient के symptoms में उनको relief आता है blood supply organs में ठीक से होता है तूसरा अगर patient का hemoglobin कम है तब ही हम blood transfusion देते हैं normal hemoglobin के रहते हम as far as possible blood transfusion avoid करते हैं blood formation के लिए folic acid का tablet देते हैं इसके साथ ही नए नए और उपचार sickle cell की बिमारी में हमारे पास available हैं जिससे हम sickle के symptoms बहुत हद तक कम कर सकते हैं sickle cell का definitive या final treatment या सबसे अच्छा treatment क्या है? वो है bone marrow transplant, gene therapy जो है वो sickle cell में अभी initial phases में है लेकिन इसमें अगर advances हो तो ये sickle cell के patients के लिए एक bone ठहराएगा sickle cell के patients ने precautions क्या लेने चाहिए? ये सबसे important है क्योंकि अगर patient ने ये ठीक से precautions लिए तो patient बहुत हद तक एक symptom free life जी सकता है मैं बहुत हद तक बोल रही हूँ क्योंकि जब तक हम इसका cure नहीं करते जो कि bone marrow transplant है, patient को कुछ न कुछ symptoms तो रहेंगे तो precautions क्या है? सबसे पहला आपका जो दवाई है वो time पे लीजिए इसके जो specialist है, उनको दिखाईए, उनको consult कीजिए, वो आपको बराबर से guide करेंगे दूसरा sickle cell के patient में हम कुछ vaccines रहते हैं जो routinely ये patients ने लेने रहते हैं, जिससे ये patient infection से बच सकते हैं तीसरा, जैसे मैंने second point में cover किया, infection से बचना बहुत ज़रूरी है कुछ patients में हम एक pented नाम का tablet भी देते हैं, जिससे patient का प्रतिकार शक्ती बना रहता है चौता, क्यूंकि ये हंसियास type के जो cells रहते हैं, dehydrated state में जादा प्रमाण में ये बढ़ते हैं इसलिए अगर unless contraindicated, sickle cell के patients ने adequate amounts में पानी पीना चाहिए by adequate mean, normally mean anything between 3 to 4 liters of water जैसे मैंने आपको बठाया, Central India में इसका incidence बहुत ज़ादा है और ये preventable बिमारी है तो मैं आपसे request करूंगी कि information आप share कीजिए चितने ज़ादा लोगों से हो सकता है, share कीजिए हमारे वीडियो को share कीजिए ताकि patient तक, logo तक, general community तक ये information पोच जाए Thank you so much